नमस्कार इंडिया, मेरा नाम है अमरिंदर प्रताप सिंह। सब्सक्राइब करें टेक्टॉनिक और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। गाइस, आज हम अनबॉक्स करेंगे Redmi का Note six Pro। और जैसे कि आप देख सकते हैं Note five Pro का बहुत ही अच्छा रिस्पांस आया था, उसके बाद ये Note six Pro निकाला गया है, इसका सक्सेसर है। और फ़ोन को अब हम निकाल के देखते हैं क्या है इस फ़ोन में ऐसा ख़ास। और चलिए, फ़ोन हमारे हाथ में आ गया है। अब हम फ़ोन के अलावा इसमें बॉक्स में देखेंगे क्या क्या एक्सेसरी कंपनी जो प्रोवाइड कराती है। उसके अलावा हम बात करेंगे, इसके आगे देखेंगे और भी क्या क्या एक्सेसरीज़ दी हुई हैं हमें इस फ़ोन के अंदर। जेली केस दिया हुआ है एंड जेली केस के अलावा हम देखते हैं और हमें क्या क्या दिया हुआ है। U S B data cable जो है हमें दी हुई है इसमें। And U S B data cable के बाद अगर हम देखेंगे तो हमें चार्जर, एक चार्जर जो होता है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ होता है किसी भी फ़ोन का, आ, क्योंकि चार्जर अच्छा ना हो तो ना हो उससे हमें अच्छा बैटरी बैकअप मिल सकता है। बट यहाँ पे चार्जर हमें अच्छा दिया हुआ है, फोर थाउजेंड एम ए एच की बैटरी दी हुई है। सिम इजेक्टर टूल अभी आपने देखा। और अब हम देखेंगे इन सब चीज़ों को आगे हटा के अलग रख के, और अब हम देखेंगे फ़ोन में हमारे क्या दिया हुआ है। Redmi six Pro, Redmi six Pro on करते हैं और Redmi six Pro में जो है हमें दो गीगाहर्ट्ज़ का processor eight point O Oreo के साथ देता है, जो एट वन पॉइंट एट से इन्होंने अपग्रेड किया है फाइव प्रो में टू, जो अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी बात है। और ये नया तरीके जो हैं स्वाइपिंग के हैं। और नॉच की बात करेंगे तो आजकल नॉच का ट्रेंड दिया हुआ है। वीवो एक्स ट्वेंटी वन से स्टार्टिंग हुई थी और आज हमारे हाथ में जो है सिक्स प्रो है। प्रोसेसर स्नैपड्रैगन सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये थोड़ा निराशाजनक है। सिक्स थर्टी सिक्स आपने लास्ट में दिया था, जो अच्छा फर्स्ट टाइम दिया हुआ था, आप दावा कर रहे थे, और आपने ये दिया है इसमें कम, लेकिन थिनर है फ़ोन, थिन किया है पहले से, ये एक ठीक ठाक चीज़ है, अच्छी चीज़ है, फ़ोन को पतला करा है। और फ़ोन की जो कैमरे की बात करें, ट्वेल्व मेगापिक्सल का ठीक ठाक कैमरा अच्छा दिया हुआ है। और फ़ोन के बारे में अगर बात करें तो सबसे बड़ी बात Xiaomi की हमें ये अच्छी लगी कि Xiaomi एक तो इतने सारे ऑप्शंस लाता है मार्केट में, और नंबर ऑफ नंबर गेम्स जो है वो Xiaomi खेल रहा है। नंबर गेम्स खेलने से क्या है, Xiaomi आज इतने ऑप्शन दे रहा है कस्टमर को जो बाकी कंपनी कहीं ना कहीं लैक कर रही, इसलिए आज मार्केट में वेल परफॉर्म कर पा रहा है, अच्छा परफॉर्म कर पा रहा है और uh, अच्छी सेल निकाल पा रहा है। उसके बाद हम बात करेंगे इसके नॉच के अलावा जो इसकी नाइनटीन टू नाइन का रेशियो दिया हुआ है, रेजोल्यूशन भी इन्होंने अपग्रेड किया है, काफ़ी अच्छा किया है रेजोल्यूशन यहाँ पे। तो कई चीज़ें हैं, ये हर फ़ोन में कुछ ना कुछ अलग लाता है, अपग्रेड करता है और आगे बढ़ाता रहता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो Xiaomi आज इंडिया का नंबर वन स्मार्टफोन बना हुआ है।
और उसके बाद हम बात करेंगे बात करेंगे फ़ोन के रैम के बारे में। तो रैम जो है वो तीन G B thirty two G B और चार जी बी रैम जो दी हुई है वो sixty four G B storage के साथ दिया हुआ है। सारी चीज़ें अच्छी हैं फ़ोन में, बट कुछ चीज़ें जो हैं अभी हम आगे डिस्कस करेंगे उसके बारे में। जो चीज़ें हमें सक्सेसर में ज़्यादा मिलनी चाहिए कहीं ना कहीं वो चीज़ें कम की गई हैं।
और जैसे कि आप देख सकते हैं कैमरा, जो फ्रंट कैमरा है इसका, वो पहले बीस मेगापिक्सल फाइव प्रो में दिया गया और यहाँ पे इसको फाइव मेगापिक्सल का कर दिया गया है। तो ये सिक्स प्रो सक्सेसर दिया है, उसमें आप ये चीज़ें जो लैक कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग है।
चलिए अब फ़ोन के प्रोज़ एंड कॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं। प्रोज़ में build quality, processor upgrade, resolution कुछ चीज़ें अच्छी की हैं, बल्कि कैमरा और डिग्रेड फीचर्स कुछ हैं जो नीचे किए हैं इन्होंने। पॉइंट्स इसको हम फाइव टू फोर देंगे, कुछ खास नहीं है इस फ़ोन में। बाकी वीवो और ओप्पो में आप ऑप्शंस देख सकते हैं।